हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सूरज और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटे का भी निशान दबा दें ताकि आपको मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो आज का जो मैं टॉपिक आप लोगों के समक्ष लेके आया हूँ वो है QuestioningAttitude, कि हर चीज़ में, हर जगह, लाइफ के हर मोड़ पे क्वेश्चन करना है। वो बड़े बुजुर्ग कहते हैं ना, कह गए हैं ना हम लोगों के यहाँ कि आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है। मतलब जब किसी चीज़ की आवश्यकता पड़ती है तब उसका आविष्कार होता है। जैसे कभी किसी ज़माने में गर्मी लगी होगी लोगों को तो उन्होंने पंखा बना दिया। कभी किसी ज़माने में रात में अंधेरे में दिक्कत आई होगी लोगों को रहने में तो बल्ब का आविष्कार हो गया। चिड़ियाओं को देखा, ये तो हवा में उड़ सकते हैं और एक जगह से दूसरी जगह बहुत जल्दी पहुंच जाते हैं, तो इन्होंने भी बुद्धि लगाया और एरोप्लेन और हेलीकॉप्टर वगैरह बना लिया। मछली पानी में तैरती थी, पानी में रहती थी, तो इन लोगों ने पानी के अंदर भी चलने का साधन डिस्कवर कर लिया और पानी के सतह ऊपर पे भी चलने के लिए नाव, जहाज वगैरह सब बना लिए। तो कहते हैं ना कि आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है। जब तक आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी ना किसी चीज़ की, तब तक आप उसके खोज में नहीं लगेंगे, और जब तक खोज में नहीं लगेंगे तब तक वो चीज़ आपको हासिल नहीं होगी। तो इसको मैं इस चीज़ से जोड़ता हूँ कि कैसे QuestioningAttitude अपने जीवन को सरल बना देता है। सपोज कोई एक प्रॉब्लम है, तो जब तक उस प्रॉब्लम पे हम क्वेश्चन मार्क नहीं लगाएंगे तब तक हम उसके सॉल्यूशन पे कैसे जाएंगे? क्वेश्चन मार्क तो लगाना पड़ेगा ना कि अगर ये प्रॉब्लम है तो अब इसके सॉल्यूशन पे भी जाना है, तब उसमें बुद्धि लगाएंगे कि हम इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो ये जो QuestioningAttitude होती है यही हमारे लाइफ को आसान बनाती है। ये पावर, क्वेश्चनिंग की power self conscious living entities में ही है। मतलब जैसे हम लोग हैं, इंसान, इंसान भगवान के द्वारा बनाई गई सबसे ज़्यादा विकसित प्रजाति है इस दुनिया में, ऐसा हम लोग कह सकते हैं। इंसान से बुद्धिमान इस दुनिया में कोई भी क्रिएशन नहीं है God का। बाकी तो सब निर्जीव हैं। मैं सजीवों की बात कर रहा हूं कि सजीवों में सबसे ज़्यादा बुद्धिमान अगर कोई भगवान का क्रिएशन है तो वो यही मनुष्य ही है। मनुष्य अपने आप के पे क्वेश्चन लगा करके अपने जीवन को अति उन्नत कर सकता है। कैसे?
जैसे कोई भी एक बच्चा पैदा होता है तो वो शुरुआत में तो इतना कुछ उसे पता नहीं चलता, क्योंकि उसकी बुद्धि उतनी डेवलप नहीं हुई रहती है। उसे भूख लगी, रोया तो माँ ने दूध पिला दिया, फिर सो गया। फिर भूख लगी, रोया, माँ ने फिर से दूध पिला दिया, फिर सो गया। ऐसे ही अगर उसे पोटी आती है तो पोटी कर लेता है, ऐसे ही अगर सुसु आती है तो सुसु कर लेता है। बस इतनी ही जीवन रहती है उसके शुरुआती समय में। लेकिन जैसे ही वो बड़ा होता जाता है, धीरे-धीरे उसकी बुद्धि विकसित होती जाती है, तो वो चीज़ों को गौर करने लगता है, देखने लगता है कि इस दुनिया में हो क्या रहा है, लोग कैसे रहते हैं, कैसे जीते हैं, मैं किस सोसाइटी में हूँ, कैसे लोगों के बीच में रहता हूँ। तो सोसाइटी का, इस दुनिया का, हमारे आसपास की चीज़ों का उस पर गहरा प्रभाव पड़ने लगता है, क्योंकि सबसे पहले उसका ब्रेन बिल्कुल ब्लैंक होता है, कुछ नहीं होता उसके ब्रेन में। लेकिन जैसे जैसे वो चीज़ों को धीरे धीरे ऑब्जर्व करना शुरू करता है अपने फैमिली में, अपने पेरेंट्स को, सबसे पहले वो पेरेंट्स को देखता है, फिर फैमिली मेम्बर्स को देखता है, फिर सोसाइटी आसपास नेबर्स को देखता है, उसके बाद तो फिर वो पूरी दुनिया, दुनिया को ही देखने लगता है, घर से बाहर वगैरह भी कर आने जाने लगता है। तो उसे एक तरह का आइडिया लग जाता है कि ये सब मतलब इतना जो हो रहा है हमारे आसपास, मतलब कैसे लोग रहते हैं, कैसे उनका जीवन यापन चल रहा है। तब जाकर के उसको पता चलता है कि अच्छा, ये एक सिस्टम है जो न जाने कितने वर्षों से चली आ रही है, और जब मैं इस सिस्टम में आया हूं तो मुझे भी इस सिस्टम के अकॉर्डिंग ही चलना पड़ेगा। तो हमारा सिस्टम क्या है? जिस तरह से हमें हमारे पेरेंट्स ने पैदा किया, उसी तरह से हमारे पेरेंट्स को भी तो हमारे ग्रैंड, ग्रैंड पेरेंट्स ने पैदा किया होगा। फिर इसी तरह से अगर पीछे चले जाएं तो कहीं ना कहीं तो जीवन की शुरुआत हुई होगी। तो बेसिक रिक्वायरमेंट की अगर हम बात करें तो बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है? सभी जीवों को देख लीजिए, बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है जो जिसके लिए कि कुछ करना पड़ता है। मैं चर जीवों की बात कर रहा हूं जो चलते फिरते हैं, ये पशु, पशु वगैरह की मैं बात कर रहा हूं जो फूटेड होते हैं, मतलब चल फिर सकते हैं। मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूं जो एक जगह पे स्टेगनेंट होते हैं, मतलब खड़े होते हैं, जैसे पेड़ पौधे। रिक्वायरमेंट तो इनकी भी है, ये भी, इनको भी खाना चाहिए, इनको भी पानी चाहिए, इनको भी सब कुछ चाहिए, लेकिन इनको तो नेचुरली सब कुछ मिल रहा है ना, लेकिन हम लोगों को नेचुरली नहीं मिल रहा है। तो इसीलिए हम लोगों को आंखें दी गई हैं, हम लोगों को ब्रेन दिया गया है, हम लोगों को दो हाथ दो पैर दिए गए हैं। किस लिए? कि आप कर्म करो और कर्म करके अपना जीविकोपार्जन को अर्जित करो।
लाइवलीहुड अपना आप अर्न करो, उसके बाद अपने लाइफ को चलाओ। तो जो बेसिक रिक्वायरमेंट है, फूड, होम जिसको कि शेल्टर बोलते हैं, और क्लोथ, रोटी कपड़ा और मकान, तो ये सब बेसिक रिक्वायरमेंट है। इतना जब अगर आपने सबसे पहले तो आपको ये आ, इसका इंतजाम करना चाहिए। अगर आपने इतनों का इंतजाम कर लिया, उसके बाद फिर सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क आता है, सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क अब आता है कि अब आप एक वेल सेटल्ड लाइफ अब आपकी हो गई, अब आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। आपके पास सफिशिएंट मनी है, आपके पास रहने के लिए घर है, आपके पास पहनने के लिए कपड़े हैं, मतलब आपकी जो भी रिक्वायरमेंट है सब कुछ अब आपके पास हो गया, सबका आपने अपना बंदोबस्त कर लिया। अगर नहीं किया है तो सबसे पहले ये करना, उसके बाद ही मैं जो टॉपिक अभी अब जिस तरफ आपको लेके जा रहा हूँ उधर तब जाना आप। अगर आप ये सब अगर आपने नहीं किया है और डायरेक्ट डायरेक्ट अगर आप उधर चले गए तब फिर आप कहीं के नहीं रहोगे, ना इधर के रहोगे ना उधर के रहोगे। इसलिए मैं बार-बार कह रहा हूँ कि सबसे पहले जीवन जीने की जो रिक्वायरमेंट है उसको आप फुलफिल कीजिए, उसके लिए मेहनत कीजिए, उसको अपने लिए अवेलेबल बनाइए सबसे पहले। उसके बाद जो बिगेस्ट क्वेश्चन मार्क आता है वो ये कि सेल्फ एग्जिस्टेंस पे क्वेश्चन होना चाहिए कि WhoAmI, मैं कौन हूँ, कहाँ से आया हूँ, हु इज माई क्रिएटर. ये सब जो मैं चारों तरफ देख रहा हूँ ये क्या है। जब ये आप क्वेश्चन अपने ऊपर कर लोगे ना तो फिर आपके अंदर कुलबुली आ जाएगी, मतलब खुजलाहट होने लगेगी इसके सवाल को, मतलब जवाब को ढूंढने का। ब्रेन बार-बार वहां जाएगा, WhoAmI, WhoAmI. जब बार-बार किसी चीज पर स्ट्राइक करोगे ना, स्ट्राइक करोगे ना, तो वहां से वो चीजें कमजोर होने लगती है और वहां से आपको जवाब मिलने लगता है कि yes this is what I am. तो इसको बोलते हैं Spirituality, इसी को बोलते हैं वो God, क्रिएशन, यूनिवर्स, सब कुछ। और बिलीव मी, बिलीव मी, जवाब मिलता है। ये मैं कैसे कह रहा हूँ, अपने लाइफ के एक्सपीरियंस पे कह रहा हूँ। मैं कोई सुनी सुनाई कहीं किसी की बताई किसी चीज़ों पे मैं विश्वास करता ही नहीं हूँ। जब तक मैं उस चीज़ को अपने अंदर फील नहीं करता हूँ, मुझे किसी चीज़ पे विश्वास ही नहीं होता है। हाँ, जैसे किसी ने मुझे कुछ बताया तो ठीक है, एक सेकंड के लिए मैं उसके, उसके बातों पे विश्वास कर लेता हूँ, लेकिन फिर मैं वो खुद करने की कोशिश करता हूँ और जब मेरे फीलिंग्स में वो आने लगती है, जब मुझे ऐसा लगने लगता है कि yes this is life, this is universe and this is God, तब जाके मतलब अंतरात्मा को शांति मिलती है, मन बिल्कुल शांत हो जाता है, कूल एंड काम हो जाता है। आप किसी भी सिचुएशन में हमेशा खुश रहते हो। क्यों? क्योंकि आपका कनेक्शन उस क्रिएटर से हो चुका है। आपको, आपके फीलिंग्स में रहेगी वो, हमेशा आपको पता रहेगा, yes this is I am and this is my creator. तो जब ये अटैचमेंट होने लगता है ना, इसी को बोलते हैं कि आत्मा का परमात्मा में मिलन हो गया। तो अपने लाइफ में सब कुछ हो जाने के बाद आपको ये जो बड़ा क्वेश्चन मार्क है ना, इस पे भी ज़रूर जाना चाहिए। इनफैक्ट अगर मैं ये कहूँ तो हमारा जीवन यहाँ पे खाने पीने, रहने और मौज मस्ती करने के लिए नहीं हुआ है। ये सब तो बेसिक रिक्वायरमेंट है, ये तो कोई भी पशु पक्षी जीव, किसी भी कोई भी जीव कर रहा है अपने लिए। This is not the ultimate goal of life. Ultimate goal of life जो है वो उसकी शुरुआत ही यहाँ से होती है कि आपने अपना लाइफ बिल्कुल सेट कर लिया है। अब आपके, अब, अब आपका सारा चीज़ हो रहा है, मतलब खाने की भी व्यवस्था हो गई, पीने की भी व्यवस्था हो गई, रहने की भी हो गई, पहनने की भी हो गई। अब इससे ज़्यादा आपको चाहिए, आपको चाहिए नहीं। अब जो सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क है वो है कि खुद का एग्जिस्टेंस, मैं कहाँ से आया हूँ, मैं कौन हूँ, इस पर बुद्धि लगाना। बार बार बुद्धि लगाते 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 आप किसी ऐसे व्यक्ति के पास चले जाएंगे जो इस मामले में बिल्कुल प्रैक्टिकल मैन हो, उसको सब कुछ पता हो। फिर वहाँ से आपको जो ज्ञान मिलेगा वो दिव्य ज्ञान होगा और तब जा कर के आप Spirituality में इंटर करते हैं। उसके बाद आपको पता चलता है कि आप असलियत में क्या हैं और इस दुनिया में आपका कौन है। Thank you very much.